खत्म बाई बाई टाटा गुडबाई गया आपको पता है इसमें सबसे बड़ी गलती किसके है ये साले भड़वे चायना की साले चाव चाव वाली कुछ भी करते रहते हैं हराम के पिल्ले अभी आप लोगों को लग रहा होंगा कि मैं इसा क्यों बोल रहा हूँ तो सुनिए हमारी जो पर्सनल इन्फोर्मेशन है वो टेंसन कंपनी के द्वारा जो खुद एक चायनिस कंपनी है वो उनकी चायनिस गवर्मेंट को बेची जा रही है तो भाई सबसे ज़ादा रेवेन्यू तुम हमारे ही देश में कमाओ और हमारी साले मादर चुदर को यहाँ पर इंपोर्टन बात चल रही हूँ अपनी गान मरा रही हूँ बीच में एक मिनिट दोस्तों मैं अभी इसकी गान पूरता हूँ हाँ तो हम कहा थे हाँ हमारी पर्सनल इंफोर्मेशन जहें वह चाइनेज गवर्मेंट को दी जा रही है टेंसेंट के द्वारा तो उसी के लिए हमारे मोदी जी को जो है ठोस कदम उठाना पड़ा पब जी बैन करनेगा लेगिन आप टेंशन मतलू दोस्तों मैं 100% कि PUBG वापत ज़रूर आएगा क्योंकि PUBG से जितना भी प्राफिट क्राफटन कंपनी को होता है जो कि एक कोरिया की कंपनी उसमें से सिर्फ 10% पे ही टेंसेंट वालों का हक है तो अपने 10% के प्राफिट के लिए क्राफटन वाले अपना लाखो करोडों का नुकसन तो नहीं क चिल करिए दोस्तों ज्यादा टेंशन मत लीजें अरे मादर्चो दिये क्या था इस बार तो पिंग भी ठेकी है मेरा अब कौन से नशे करके आया है यह बंदा साला मेरा फ्री किल चला गया देखे जरा और एक बात गयाज में आपको बताना भूली गया कि हमारी इंडियन डेवलेपर कमपनी जो है एनकोर वो एक गेम बना रहे है फोजी जो के एक मल्टि प्लेयर गेम है और उसका जितना भी रेविन्व निकलेगा उसमें से 20% हमारे वीर जवानों को दिया जाएगा तो ये हमारी इंडियांस के लिए बहुत ही प्राउड वाली बात है तो फिलाल मेरे सामने है एक सकाट तो जल्दी से जाते है और उनके गान में ज़ाडू डाल कर वापस आते है सालो ऐसा शाट मारूँगा कि बिल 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 आ जाओगे समझे भोसडी के मुल्डी दिखाता है मादर चोत बता तेरे दूसरे दोस का है बता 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 सांग सांग साल्या ये देखो भाग रहा है भोसडी का हां अभी दोस्तों आप देखें मेरा चीर फाड़ वाला क्लच एक दम कड़क वाला अब एक तेरे बस की बात में है अगली बार अपने बाप को भीजना तो अपने लेफ्ट में है और एक बंदा तो जल्दी से जाते हैं और उसकी भी गाण में गरम गरम राड घुशड़ देते हैं घुशड़ी के अपने बाप से ज़्यादा कभी बख्चो दी नहीं करना समझे गांडो इनको खतम करके मैं आगे जाही रहा था कि उतने में ही पिंग ने फिर से अपनी गांड मराना चालू कर दिया अभी तो रोजकाई हो गया है भाई अब क्या भूले तो इस बाट को खतम करने के बाद हमारे हो चुगे साथ किल आट भी किल हो जाते है हमारे अगर हमारा टीम मेट चो है हमारे मुझे आट वन निवाला छिन नहीं लेता तो लेकिन कोई बात नहीं दोस्तो यह ठेरा आखरी गेम और उपर से है वो हमारा टीम मेट तो अगर PUBG बैन नहीं हुआ तो तो किल्स के लिए आपको दो दोस्तों के बेश लड़ाई देखने को मिल जाती फिलल हमारे सामने स्कॉडरस में है दो बंदे तो अभी नंबर वन माले प्लेयर को जो है कुछ ज़्यादा ही जो चड़ जाता है वो अकले ही पुछ करने के लिए निकल पड़ता है बोलता है कि भाई आखरी गेम है मैं घुस के मारूँगा पूरा तोड़ फोड़ के रख दूगा लेकिन मैं बोलता होगी भाई तुम बहाँ जाके नौक होके अपनी गान मरवाओगे उपर से हमें बोलोगे कि भाई कवर ने देता ये नहीं करता वो नहीं करता तो वो मेरी बात माल लेता है और वो अंदर जाके मैं बोलता होगे भाई तुम आगे बड़ो हम तुमारे साथ है लेकिन जैसे ही वह जाते है उसकी गांड़ पर चार बूलिट लग जाते है और वह नौक हो जाते है अब उसकी गांड कैसे बचाते हैं अब देखिए तो यहाँ पर नाड़े का बहुत भैतरीण कवर फायर था जिससे हम वो दो बंदे आसानी से मार पाए नाडे से याद है जस्ट अभी अभी उसने अच्छे से खेलना सीख लिया था और इसी सिजन में उसने रायल फास भी खटी था था लेकिन बतकिस्मत ही देखो लॉंडे की PUBG ही बैन हो गया है हाथो मैं आपको बता तू जब तक PUBG अन्बैन नहीं हो जाता तब तक हम हमारे चैनल पर बहुत कुछ इंट्रेस्टिंग खेलने वाले मेरा मतलब PC के जितने भी मिशन वाले चीरफाड एक्शन वाले गेम्स रहते हैं वो हम हमारे चैनल पर खेलेंगे और उसी के साथ Call of Duty Mobile जिसे धासू गेम्स और बिल्कुल नया फ्रेश कंटेंट ज़रूर लाएंगे तो जिसने भी अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी सब्सक्राइब करके बेला के अंदबना ना भूलेगा तकि आप अगली आने वाली वीडियो मिस ना कर सको याप पर पोचिंगी को साप करने के बाद हम आचुके हैं ड्रॉप नूटने क्योंकि हमारे पर लेवल 3 वेस्ट और हेलमेट कुछ नहीं था और अच्छी गन मिल जाती तो भी बहुत अच्छा हो जाता हमारे लिग यूकि अभी भी 11 बंदे अलाइव थे और हम ढूंट रहे थे कि कोई स्कॉर्ड मिल जाए लेकिन अभी भी कोई मिल नहीं रहा था कुछ बंदों को अभी भी रैंक पुश करना था क्याम करके तो हमारे सामने थी और एक स्कॉर्ड आगे वाले स्कॉर्ड होस में तो जल्दी से जाते हैं और उन सब की बुंड भाड़ के रख देते हैं इस खिडिके से जाक रहे बंदे को हमने बाड़ी और हेट्शॉट दे दी थे जिससे के वो पूरी तरीके स्लो हो चुका था तो चलिया चलते हैं और उन भोसडी वाले को बीच में से काट डालते हैं तो इस गिली सुट वाले बंदे को देखिए साला साप बनने के कोशिश कर रहा था लेकिन उसको ही कुचल दिया हमने तो इसको मारने के बाद इस छत वाले रईस को भी कर देते हैं खतम और जल्दी से पुश कर देते हैं इनके स्काड हाउस पर और खतम कर देते हैं इनका खेल साली कुछ ज्यादा ही टाइगर श्रॉप बनने के कोशिश कर रहे थे हरामी के अब दाबो बे अब भाग रहा है भुशिड वाला पकड़ो साली को दोड़ो दोड़ो सालों के पीछे भाग यहाँ पर हमारे भी यह लग जाते हैं लेकिन पर हमारे टिम मेट ने कवर फ़ार दे कर हमें भी बचा लिए तो इनके अभी दो टिम मेट सोर बागी थे जिन में से एक ने हमारे पार्टनर को नौक करके पूरी तिरे के से खतम कर दिया अभी उस मादर चोट के बच्चे को कैसे मारते हैं अब देखिए आप भोस सरी के हमारे टीमेट को मारेगा बैं मादर चोट मार वरे साले को तो इसको खतम करने के बाद इनका बाकी था एक आखरी बंदा लास्ट बंदा इस गेम का जो कि हमारे स्नाइपर को दिख जाता है तो चलिए जल्दी से चलते हैं बग्गी लेके बैड़ जा भाई नाड़े गाड़ी में जल्दी बैड़ जा आजा तो नाड़े को लेके जिस सीधा चलते हैं इस पे और उसके मूँ में नली डालकर इस गेम को जीत लेते हैं आमा राइडर प्रोवाइडर ब्रिंग दे हीट केल आमा ब्रिंग दे फायर साले गाना सुनेगा माल देरी चोप इसी के साथ हो चुका है हमारा चीकन डिनर और इस आखरी चीकन डिनर में हमारा टियर था एस डार वन जैसा कि आप सब लोग देख सकते होंगे और गाइस सच बूलो तो पिछले कुछ दिनों से इस चैनल पर आप सभी लोगों का बहुत ही जबरदा सपोट रहा है उसके लिए थैंक यू सो मच और आई होप आने वाले दिनों में आप ऐसा ही प्यार हमारे उपर बनाई रखेंगे और मैं आपको कॉलिटी कंटेंट देता रहूंगा तो गाइस वीडियो अच्छा लगों तो वीडियो को लाइक ज़रू कर देना और मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके ही चाना मैं मिलता हूँ आप लोगों को ओर एक नए वीडियो में तब तक के लिए दिस इस लीवाई साइनिंग आफ